It wasn't a Jansie kind of thing. और साथ ही वो सोचने लगती है कि ये, ये वाली बातें जैंसी के लायक नहीं हैं। जैंसी को वो फूहड़ समझती थी। It wasn't a kind of, uh, Jansie kind of thing at all. Tell gawky Jansie, gawky means फूहड़, G A W K Y, gawky means फूहड़। उस फूहड़ जैंसी को कुछ बताओ और वो पूरी दुनिया में फैला देती है। तो जॉफ ने ऐसा क्यों किया होगा, ऐसा ये सब सोफी सोच रही है, कल्पना कर रही है, परेशान हो रही है। जब जैंसी ने उससे सवाल पूछा तो ये बात तो उसको लग रहा था ये बात तो मेरे और जॉफ के बीच में रहनी थी, जॉफ ने क्यों बता दिया दूसरे को, और वो भी उस फूहड़ लड़की को जो सब शहर में फैला देती, कोई सी भी बात को दबा के नहीं रखती, छुपा के नहीं रखती। वो फूहड़ तो थी ही, और साथ में उसकी ये आदत थी कि the whole neighbourhood would get to know it, कि वो सबको बता देगी। होल नेबरहुड, नेबरहुड मतलब आसपास के लोग, नेबरहुड, नेबर मतलब पड़ोसी, और नेबरहुड मतलब आसपास के लोग। तो ये आसपास के लोगों को अब सब पता लग जाएगा। डैम that job, फिर से वो बुरा भला करती है उसके लिए, क्योंकि काफ़ी चिंता हो जाती है। जो भी बात थी वो सब गप थी, कोरी गप थी। Damn that Joff was nothing sacred, कुछ भी मतलब जॉफ जो है वो कुछ भी चीज़ को पवित्र तरीके से नहीं रखता। मेरा भाई कैसा है, बुरा भला कहने लगे। नथिंग केप्ट सीक्रेट, सैक्रेड मतलब पवित्र। हम दोनों के जो बीच बात थी वो हम दोनों के बीच की एक पवित्र बात थी, वो दूसरे को क्यों बता दिया? फ्रैंक को क्यों बता दिया? फ्रैंक ने जेंसी को बता दिया, अब जेंसी से वो सब जगह फैल जाएगी। सैक्रेड मतलब पवित्र। This is a sacred book, that is a sacred place, a temple is a sacred place, a school is a sacred place, a library is a sacred place. Sacred मतलब पवित्र, प्योर। तो वो कहती है तो हम दोनों के बीच की सेक्रेड बात थी, पवित्र बात थी। आगे सोफी फिर कहती है it's a secret meant to be. ये भाई देखना, ये एक सीक्रेट है, इसे सीक्रेट बनाए रखना। जैंसी कहती है I will keep a secret Soph, you know how I am, you know that I do that. मैं इसे सीक्रेट ही रखूंगी, अब तुम चिंता मत करो, तुम जानते हो मैं कौन हूँ, कैसी हूँ, you know that, तुमको मालूम है कि मैं अपने तक बात रखती हूँ। ऐसा जैंसी कह रही है। और सोफी के मन में तो कुछ और बात आ रही है कि जैंसी जो है वो फूहड़ है, गौकी है, सबको बता देती है। आगे कहती है I wasn't going to tell anyone. Sophie कहती मैं किसी को भी नहीं बताने वाली थी। The, uh, there will be a right old row if my dad gets to hear about it. एक, एक बहुत झगड़ा हो जाएगा Row means झगड़ा, R O W row. There was a right old row. If my dad gets to hear about it, यदि मेरे पिताजी इस बात को सुनेंगे जो मैंने जॉफ को बताई है और जो अब तुमको मालूम हो गई है, तो मेरे पिताजी तो झगड़ा कर बैठेंगे। She realise, Jancy blinked. Jancy ने आंखें मिचमिचाई और बोली, राव एक झगड़ा हो जाएगा? I would have thought he would be chuffed as anything. झगड़ा हो जाएगा, मैं तो सोच रही थी कि वो तो अति प्रसन्न होंगे ऐसी कोई घटना को लेकर। चफ मतलब अति प्रसन्न होना, बहुत खुश होना। तो एक और सोफी बोलती है कि ऐसी बात पिताजी को ना पता लगे तो अच्छा होगा, नहीं तो बहुत तमाशा हो जाएगा घर में, बहुत नाराज होंगे, झगड़ा होगा। तो जैंसी कहती है झगड़ा, मैं तो सोच रही थी वो बहुत खुश होंगे। He would be chuffed as anything. She realized then that Jancy didn't know about the date bit. जब ऐसा जैंसी ने कहा कि मैं तो सोच रही थी पापा बहुत खुश होंगे, तब उसको लगा, सोफी को महसूस हो गया कि सोफी को तारीख नहीं मालूम है, कि जैंसी को तारीख नहीं मालूम है घटना की। Jancy didn't know about the date. थोड़ा सा भी उसको जानकारी नहीं है तारीख के बारे में, किस तारीख को यह सब हुआ। Geoff hadn't told about that. ऐसा लगता है कि जॉफ ने ऐसी बात उसको नहीं बताई है। She breathed more easily, और अब थोड़ा उसने राहत की सांस ली। टू ब्रीद माने सांस लेना, ब्रेथ माने सांस, टू ब्रीद माने सांस लेना, ब्रीदिंग मतलब सांस, डीप ब्रीदिंग गहरी सांस। So she breathed more easily, अब उसने थोड़ी राहत की सांस ली और हल्के सांस लेने लगी। अभी तक तो घबराई हुई थी, पिताजी को पता लगेगा, यहाँ जैंसी को पता लग गया, फिर क्या होगा, और इस समस्या से वो गुजर रही थी। और अचानक जब जैंसी ने कहा कि मैं सोचती थी कि पिताजी खुश होंगे तुम्हारे, एकदम सोफी को लग पूरी बात जॉफ ने उसको नहीं बताई है, कम से कम तारीख नहीं बताई, और तारीख नहीं मालूम है तो फिर चिंता नहीं करना। So Geoff hadn't let her down after all. और फिर उसने राहत की सांस लेते हुए महसूस किया कि जॉफ ने उसे let down नहीं किया। टू let down मतलब नीचा दिखाना, to let down, don't let me down, धोखा देना। टू let down माने धोखा देना, किसी को नीचा दिखाना, किसी को छोटा दिखाना, उसका मतलब होता है let down. Do not let me down in front of others. लड़के लोग नॉर्मली हमेशा ये कोशिश करते हैं कि उनको कोई let down ना करे लड़कियों के सामने। In front of girls, boys always want that they should never be let down by anyone. And similarly the girls also want that they should not be let down by boys.
इस कहानी में कुछ इसी ढंग का किशोरावस्था का वर्णन है। सो जॉफ के इस उससे खुश हो गई कि जॉफ ने इसको तारीख नहीं बताई है। ही बिलीव्ड हर, और फिर उसको लगा कि शायद जॉफ मेरी बात पर विश्वास कर रहा है और इसीलिए उसने बस थोड़ा सा बता दिया, तारीख नहीं बताई। After all some things might be sacred, कुछ तो चीज़ हम लोगों के बीच में पवित्र है। जो मैं शुरू में कोस रही थी उसको, जॉफ को बुरा भला कह रही थी, इतना नहीं है। जॉफ ने तारीखें नहीं बताई तो कुछ तो उसने पवित्र रखा है तारीख ना बता करके। It was just a little thing really, ये बड़ी एक छोटी सी बात थी। I asked him for an autograph. Sophie ने कहा, अरे उस दिन कुछ नहीं हुआ था जेंसी, एक छोटी सी बात हुई थी, मैंने उससे ऑटोग्राफ मांगा तो ना उसके पास कागज़ था ना मेरे पास कागज़ था, तो कुछ हुआ नहीं। Nothing good happened. How much had Joff said? Jesus, I wish I haven't been there. भव भगवान, इच्छा होती कि मैं वहां न रहता। Of course my dad didn't want to believe it. Sophie ने कहा, हाँ मेरे पिताजी विश्वास नहीं कर रहे थे, वो नहीं चाह रहे थे कि विश्वास करें इस कहानी को, इस बात पे, मेरी बात पे। कौन सी बात? वही ऑटोग्राफ वाली बात पे, जिसमें कैसी ने कहा था कि यदि तुम अगले सप्ताह मिलोगे तो मैं दस ऑटोग्राफ कर दूंगा। ये वाली बात को मेरे पिताजी और जॉब तो मान ही नहीं रहे थे, लेकिन जॉब फिर भी बाद में थोड़ा सा मान गया ऐसा लगता है, क्योंकि उसने इस घटना की तारीख जेंसी को नहीं बताई है। You know what a misery he is. अब वो आगे कहती, तुम जानते हो वो कितने मिजरी हैं, मिजरी बिगड़ैल है, कितने गुस्से वाले हैं, कितने नाराज होने वाले हैं। But the last thing I need is queues of people round our house asking him. लेकिन मालूम है मैं डर किससे रही हूँ? इस बात से डर रही हूँ, बिल्कुल मुझे बिल्कुल नहीं चाहूँगी कि मेरे घर के आसपास भीड़ हो जाए और लोग पूछें उस घटना के बारे में जिसमें मैं कैसी से मिली थी, जिसमें मैंने उसको ऑटोग्राफ के लिए कहा था, जिसमें कैसी ने मुझे ऑटोग्राफ देने के लिए कहा था कि तुम अगले सप्ताह मिलोगे तो मैं ऑटोग्राफ दे दूंगा, और मैंने हाँ कह दिया। ये सब घटना को जानने के लिए जो उतावली भीड़, उत्साहित भीड़ है, वो मेरे घर के आसपास आ जाए, ये तो मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगी। कैसी कहती है, I don't want people, queues of people round our house asking my father. और ये बिल्कुल नहीं चाहूँगी कि वो मेरे पिताजी को पूछें ये सब क्या हो रहा है, व्हाट्स ऑल this about, ये डैनी कैसी की कहानी क्या चल रही है आपकी लड़की के द्वारा। वो तो मुझे मार डालेंगे। He would murder me. And you know how my mum gets when there is a row. और पिताजी तो मार ही डालेंगे, और माँ जो हैं वो कितनी बिगड़ैल हो जाएंगी झगड़े के समय, कितना गुस्सा हो जाएंगे, तुमको तो मालूम है।
How my mum gets when there is a row. जब झगड़ा होता है तो मेरी माँ कैसी हो जाती हैं, उनका गुस्सा का पारा कहाँ पहुँच जाता है ये तो तुम जानते ही हो। मतलब कुल मिला के अब सोफी लगातार घबरा रही है और उसको डर इस बात का है कि पिताजी तक ये बात न जाए, क्योंकि पिताजी बड़े गुस्से वाले थे। उनको तो वैसे ही विश्वास नहीं था इस कहानी पर, उनको तो लगा ही रहा था कि ये मेरी बेटी सोफी मनगढ़ंत कहानी बना रही है। जैंसी सेड हश्ड, जैंसी ने धीरे से कहा, हश में कहा, you can trust me, तुम मुझ पर विश्वास रखो सोफ, you know that, तुमको मालूम होना चाहिए कि मैं नहीं बताऊंगी, तुम मुझ पर विश्वास रखो। ऐसा जैंसी कहकर सोफी को शांत करा रही है, क्योंकि सोफी बड़ी नर्वस हो गई, क्या करेंगे, क्या होगा, कल को लोग आ जाएंगे, ये कहानी फैलेगी और जैंसी को मालूम हो गया है, जैंसी वैसे ही चुप नहीं रहती। तो इस पे जैंसी कहती है, don't worry, I will be quiet, don't worry, I will not tell anyone. अब यहां पर फिर एक और मोड़ आता है। Now another turn comes in the story. Till now you heard in the last part the conversation between Jancy and uh, Sophie, fear of getting beaten by father for the cooked story. Cooked story मतलब मनगढ़ंत कहानी। C double O K cook, to cook माने खाना बनाना, और कुक्ड स्टोरी मतलब मनगढ़ंत कहानी बनाना। तो ये जो अब अभी तक तो जैंसी और सोफी के बीच में जो बातचीत थी वो आपने सुनी। Now we come to another very fascinating part, एक बड़े रोचक पार्ट में अब आते हैं, जहां पर सोफी जो है वो इतनी कितनी कल्पना की उड़ान में चली जाती है। यंगस्टर्स लोग, टीनेजर लोग, एडोलसेंट, किशोरावस्था के लोग कितने कल्पना तील हो जाते हैं, कल्पना तीत दुनिया में चले जाते हैं। उसका उदाहरण है ये paragraph. After dark she walk by the canal. जब थोड़ा अंधेरा हो गया एक दिन तो वो कैनाल के किनारे किनारे गई। कैनाल मतलब नहर, नहर के किनारे किनारे। Along a sheltered path lighted only by the glare of the lamp from the wharf across the water. एक शाम को जब थोड़ा अंधेरा हो गया, सोफी कैनाल के किनारे किनारे चली जा रही है, ऐसे रास्ते में जो शेल्टर्ड है, पेड़ों से ढका हुआ है, और शेल्टर मतलब शरण, शेल्टर मतलब शरण। पेड़ लगे हुए हैं और नीचे शेल्टर्ड पाथ, पेड़ों की शरणों में है वह रास्ता। And lighted only by the glare of the lamp, और वहाँ पर हल्की फुल्की रोशनी है जो कहाँ से आ रही है? From the wharf across the water. Wharf क्या होता है? वार्फ माने घाटी। नदी के या पानी के उस पार जो घाटी है, वो घाटी से जो हल्की रोशनी आती है, वो रोशनी बस वो पाथ में है, उसमें सोफी अकेले चली जा रही है और चलती जा रही है नहर के किनारे किनारे। और दोनों ओर पेड़ हैं जिसकी छाया है, जिसके नीचे वो चल रही है। And the unceasing drone of the city was muffled and distant. Unceasing, to cease मतलब रुकना, स्टॉप होना, रुक जाना, थम जाना। सी और अनसीजिंग मतलब निरंतर, अनसीजिंग फ्लो ऑफ वाटर, पानी का निरंतर बहाव, unceasing flow of water. The water flow has ceased मतलब पानी का बहना रुक गया है, और अनसीजिंग मतलब पानी लगातार बह रहा है। यहां पर क्या है? Unceasing. What is unceasing? Unceasing drone of the city. Drone मतलब शोरगुल। एक तो ड्रोन आप जानते हैं वो मशीन जो छोटी सी स्मॉल इंस्ट्रूमेंट जिसको आजकल ऊपर रिमोट से हम चलाते हैं फोटोग्राफी के पर्पज़ से, जासूसी के पर्पज़ से और अन्य पर्पज़ से। It's a multipurpose instrument. लेकिन यहाँ मैं ड्रोन का अर्थ कुछ और है। यहाँ जो मैं बात कर रहा हूँ वो ड्रोन का अर्थ है शोरगुल। Drone of the city was muffled. जो शहर के शोरगुल की जो आवाज़ थी वो थोड़ी सी दब रही थी, तो क्योंकि आवाज़ थोड़ी दूर थी, डिस्टेंट पे थी। It was a place she had often played in when she was a child. ये वो जगह थी जहाँ पर वो बचपन में बहुत खेली थी। कौन सी जगह की बात कर रहा हूँ? जहाँ वो चल रही है, नहर के किनारे किनारे चलती जा रही है। ये वो जगह थी जहाँ उसने बचपन में बहुत खेला था। There was a wooden bench beneath a solitary elm. Elm is the name of a tree. Solitary मतलब अकेला, एकांत। सॉलिटरी मतलब एकांत। There is a one very famous poem, The Solitary Reaper. You should read that poem. It's a beautiful poem in English literature, The Solitary Reaper. Solitary मतलब एक, एकांत।
I love solitary surrounding, मुझे एकांत वाली जगह अच्छी लगती है। तो वहाँ पर एकांत में एक पेड़ था और उस पेड़ के नीचे, बिनीद मतलब नीचे, पेड़ के नीचे एक बेंच था। कैसा बेंच? वुडन बेंच, लकड़ी का बेंच था। There was a wooden bench beneath a solitary elm, और उस बेंच पर समटाइम्स लवर्स वुड कम, प्यार करने वाले लोग वहां के बैठते थे। आपने देखा होगा बहुत से बाग बगीचों में, गार्डन्स में, जहां पे ऐसा दृश्य रहता है, एक लड़का एक लड़की बेंच में बैठते हैं, शेयर कर लेते हैं, बेंच में और भी लोग बैठ जाते हैं। तो एक जोड़ा, कई जोड़े आप बैठे हुए ऐसे देखेंगे, तो ये भी वो जगह थी जहां पर जोड़े आके बैठते थे। समटाइम्स केम, कभी-कभी आते थे। She sat down to wait, वो भी बैठ गई। जब वो बेंच आई तो बेंच के पास आके वो भी बैठ गई। It was the perfect place, she had always thought so. उसने हमेशा सोचा था ये बड़ी सही जगह है मिलने की, अपने प्रेम का इजहार करने की, बहुत सही जगह है, ऐसा सोफी ने सोचा था। For a meeting of this kind, इस तरह की मुलाकात के लिए जहां पर प्रेमी जोड़ा मिले उसके लिए परफेक्ट जगह थी। It was a perfect place, she had always thought so for a meeting of this kind. देखिए उसकी कल्पना की उड़ान, बार बार मैं इस बात को बता रहा हूं कि always she is in the different world, away from the reality, वास्तविकता से बहुत दूर है। For those who wish not to be observed, she knew he would approve. ये वो जगह थी, उन लोगों के लिए जगह थी जो चाहते थे कि उन्हें कोई देखे ना, not to be observed, वो दिखाई ना दें। जो लोग ऐसा चाहते हैं कि हम लोग यहाँ बैठे हुए दिखाई ना दें, ये वैसी जगह थी। या हम लोग जहाँ भी बैठे हैं वहाँ हम दूसरों को दिखाई ना दें, ये जगह वैसी थी, बिल्कुल एकांत में, पेड़ के नीचे, एक तरफ नहर और, अ, बहुत हल्की लाइट और थोड़ा अंधकार। सो सोफी इज, अब सोफी वहाँ के बैठ जाती है। She knew he would approve, और सोचती है कि मुझे मालूम है कैसी आएगा तो वो इसे, ये मेरे यहाँ आने के निर्णय को, इस बेंच पे बैठने के निर्णय को सही मानेगा, क्योंकि ये एकांत वाली जगह है, बहुत अच्छी जगह है। फॉर सम वाइल, कुछ देर तक, वेटिंग, प्रतीक्षा करते हुए, she imagine his coming, वो कल्पना कर रही थी कि कैसी आ रहा है। बैठ तो गई, मन में ये भी सोचा कि इस जगह को कैसी भी अप्रूव करेगा, मतलब उस पर अपनी सहमति देगा। टू अप्रूव मतलब सहमति देना, इस जगह की खासियत पर अपनी सहमति देगा। और इसके बाद वह प्रतीक्षा करने लगी और कल्पना करने लगे कि अब कैसी आ रहा होगा।
She walked along the canal और कैनाल के बाजू बाजू में जो पगडंडी जैसा रास्ता था उधर देखने लगी, इस उम्मीद में कि कैसी दिखाई दे। She walked along the canal seeing him come out of the shadows और ऐसा महसूस हो रहा था कि उस कोई उसकी छाया से कोई बाहर निकल रहा है, प्रतिछाया से imagining her own consequent excitement और फिर कल्पना कर रही थी कि वो दिखाई देगा तो मैं कितनी एक्साइटेड हो जाऊंगी, अति उत्साहित हो जाऊंगी, रोमांचित हो जाऊंगी उसको देखकर, कैसी को देखकर। ये पूरी कल्पना चल रही है। I will imagining her own consequent excitement. Consequent मतलब परिणाम स्वरूप। किसके परिणाम स्वरूप? कैसे को देखने के परिणाम स्वरूप जो रोमांच होगा, जो जैसी फीलिंग आएगी, उसकी वो कल्पना कर रही थी। Not until some time had elapsed. Elapse मतलब गुजर जाना, डेथ नहीं, गुजर जाना, समय का गुजर जाना, समय का गुजर जाना को बोलते हैं इलैप्स। तो not until some time had elapsed did she begin balancing against this the idea of his not coming. अभी तक तो वो बार बार ये देख सोच रही थी कि वो आ रहा होगा, वो वहाँ से निकल रहा होगा, कैनाल पे नज़र रखती थी, फिर देखती थी, फिर उसके बाद सोचती थी और फिर एक्साइटेड हो जाती थी कि अब आते ही होगा, अरे वो दिखाई दिया, और कल्पना कर रही थी कि यदि दिखाई देगा तो मैं कितना रोमांचित होंगी। लेकिन जैसे जैसे समय गुजरता गया, थोड़ा सा उसके मन में बदलाव आता है। She began balancing against this idea of his not coming. अब वो जितना उसके मन में था कि वो आने वाला है, वो थोड़ा सा कम होने लगी उसके मन में फीलिंग, और थोड़ी थोड़ी निराशा ना आने की भावना उसके मन में आने लगी। बैलेंसिंग बिटवीन the two. अभी तक तो उसको पूरा लग रहा था हंड्रेड परसेंट कि वो आएगा, अब धीरे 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 ऐसी फीलिंग आने लगी कि पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा, अब कहाँ तक पहुँचा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा, ऐसे विचार अब उसके मन में थोड़े आने लगे। एक और उसके मन में ऐसे विचार आ रहे थे और धीरे धीरे, बहुत ही धीरे सही, थोड़ी सी निराशा भी उसके मन में आने लगी थी। लेकिन फिर भी अपने को वो संतुष्ट करने के लिए वो सोचने लगती है, here I sit, she said to herself. अपने स्वयं को बोलती है, यहाँ मैं बैठूंगी, wishing that Danny would come.
इच्छा रखते हुए कि अब शायद आएगा, wishing he would come and sensing the time passing. बार बार उसके मन में आ रहा था, इच्छा थी अब आएगा, शायद अब आएगा, यहाँ मैं बैठूंगी। और साथ ही साथ गुजरते हुए समय के बारे में भी उस, उसको चिंता शुरू हो गई। सेंसिंग द पासिंग टाइम, समय जो गुजर रहा था उसको भी अब वो महसूस कर रही थी। I feel the pangs of doubt stirring inside me. और वो सोच कहती है कि अब मैं, पैंग मतलब क्या होता है? पैंग मतलब टीस, शंका की एक टीस शुरू हो जाती धीरे धीरे। स्टरिंग इनसाइड मी, स्टर करना मतलब किसी चीज़ को बहुत ज़ोरों से आ, हिलाना, खासकर पानी में यदि हम या पानी या लिक्विड में कोई सी भी चीज़ डालते हैं, लकड़ी या कुछ आ, छड़ी, और उसको ऐसा हिलाते हैं तो उसको कहते हैं स्टर करना। केमिस्ट्री लैब में आपने देखा होगा केमिकल को बार बार ऐसा हिलाते हैं, वो स्टर कहना कहलाता है। तो मेरे मन के अंदर बहुत सारी अब शंकाएं शुरू हो गई। Pangs of stirring inside, pangs of doubts, शंका की टीस अब आनी शुरू हो गई और वो मेरे मन को थोड़ा सा विचलित करने लगी। तो पैंग माने टीस, डाउट माने शंका, स्टर करना मतलब बुरी तरह हिलाना। I watch for him but till there is no sign of him. मैं उसे देख रही हूँ, I am watching for him, मैं उसके लिए लगातार रास्ता देख रही हूँ, लेकिन उसके आने की कोई खबर नहीं, कोई निशान, नामो निशान नहीं दिख रहा है कि वो आ रहा हो, दूर दूर तक कहीं वो दिखाई नहीं दे रहा है। I realise, I remember Joff saying he would never come. और इस दौरान मुझे याद आ रहा है कि जॉफ ने कहा था कि वो तो कभी नहीं आएगा। And how none of them believed me when I told them. और मुझे अब याद आने लगा कि किसी ने भी मुझ पे विश्वास नहीं किया जब मैंने उनको कहा कि आ, कैसी ने कहा है कि वो आ, मुझसे मिलने आएगा, ऑटोग्राफ लेने आएगा, देने आएगा। अब मुझे वो सब याद आने लगा। I wonder what will I do. अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था। I wonder मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा था। टू वंडर मतलब ना समझ में आना, और वंडर मतलब आश्चर्य भी होता है। Wonderful performance. Taj Mahal is a wonder in the world, seventh wonder in the world, सातवां आश्चर्य है, अजूबा। पर यहाँ पे वंडर का अर्थ कुछ और हो गया। I wonder, मुझे लगता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। What will I do, मैं क्या करूंगी।
क्या बोलूँगी उसको, जॉफ को, क्या बोलूँगी जैंसी को, क्या मेरे फ्रेंड्स को, पिताजी को, जो लोग मेरे पे विश्वास नहीं कर रहे थे। और जॉफ ने तो कह दिया था कि वो कोई मिलने आने वाला नहीं है, तुम बेकार की बातें कर रहे हो। What can I tell them now if he doesn't come? क्या होगा, मैं क्या कहूँगी यदि वो नहीं आता है। अब यहाँ पे वो परेशान होने लगती है। But we knew how it was, लेकिन ठीक है, हमको मालूम है कि ये सब क्या है। डैनी एंड मी, मेरे और डैनी के बीच की बात है, that the main thing. बस ये तो बात जो है ना, ये मेरे और डैनी के, ऐसा कह के वो अपने को संतुष्ट कर रही है, अपने को सुकून दे रही है। तनाव में है क्योंकि वो वेट कर रही है और उसको चिंता ये हो गई कि पिताजी और जॉफ और ये सब लोग क्या बोलेंगे, मजाक उड़ाएंगे मेरा। लेकिन जब ज़्यादा हो जाता है तनाव तो अपने को शांत करने के लिए फिर ये सोचने लगती, खैर कोई बात नहीं, ये तो मेरे और आ, कैसी के बीच की बात है, that the main thing, ये बस असली बात तो यही है, बाकी सब छोड़ो। How can you help what people chose to believe. और फिर अपने को संतुष्ट करने के लिए, अपने को सुकून देने के लिए कहती है, तुम क्या कर सकते हो यदि आ, लोग कुछ भी कहानी बनाएं। How can you help what people choose to believe. वो लोग, जनता जो भी बातें करेगी उसके लिए तुम क्या कर सकते हो। अभी तक उसको जनता की ये चिंता थी, जनता मतलब पड़ोसियों की, मित्रों की, जॉब की, पेरेंट्स की, जो लोग इसकी अभी तक की बनाई हुई कहानी, जो वैसे तो मन गढ़न थी, लेकिन ये उसको एक आ, सच्चाई का रूप देना चाहती थी और दूसरे लोग मान नहीं रहे थे उसकी बातों को, तो अब उनको क्या बोलेगी। और ये बात तो सच निकल रही है कि कैसे वैसे कोई आसपास तो है ही नहीं उसके। How can you help what people chose to believe. तो अपने को संतुष्ट करने के लिए फिर वो आगे बोलती है, आप कुछ नहीं कर सकते, यदि कोई जनता कुछ सोचे भी तो आप कुछ नहीं कर सकते। But all the same, all the same मतलब फिर भी, but all the same it makes me despondent. Despondent मतलब निराश। हाँ फिर भी कुछ भी बोलो, but all the same it makes me despondent. कुछ भी बोलो इससे मुझे चिढ़ तो हो रही है, गुस्सा तो आ रहा है, निराशा तो हो रही है। Despondent. This knowing I will never be able to show them they are wrong to doubt me. किस बात पे मुझे बड़ा चिढ़ हो रही, गुस्सा, निराशा हो रही है, ये जानते हुए कि मैं कभी भी उनको ये नहीं कह पाऊंगी, उनके जो शंका है उसको दूर नहीं कर पाऊंगी। मेरे पिताजी की शंका, मेरे भाई की शंका, मेरे मित्रों की शंका, क्या शंका कि वास्तव में तुम जॉब कैसी से मिले थे, वास्तव में तुम्हारी मुलाकात कैसी से हुई थी, इस पर जो उन्होंने शंका की थी, कैसी मुझसे मिलने आएगा, इस पर जो लोगों ने शंका की थी, अब ये शंका जब सही निकल रही है तो मैं क्या बोलूँगी उनको? I will never be able to show them they are wrong. मैं कभी अब ये साबित नहीं कर पाऊंगी कि वो तुम लोग गलत हो। अब वो लोग सही साबित होते नजर आ रहे थे। So I will not be able to prove them wrong. यदि कैसी नहीं आया तो तो गलत मैं ही रहूंगी उनकी नज़र में। वो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, वो लोग तरह तरह की बातें करेंगे और न जाने क्या क्या। और इस तनाव में वो अपने को कंट्रोल में भी रख रही थी, अपने को संतोष भी दे रही थी, अपने को सुकून भी देना चाह रही थी, ये कहते हुए कि अब ठीक है, ये तो मेरे और उसकी बात है, दुनिया को दुनिया जाए एक तरफ, मेरे और कैसे के बीच की बात है। But all the same it makes me despondent. This knowing I will never be able to show them they are wrong to doubt me.